Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे आई होप। सो देखिए, B.Ed का जो लेटेस्ट सिलेबस है Punjabi University Patiala खास सेशन दो हज़ार, दो हज़ार बाईस, तेईस, तेईस, चौबीस का, वो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। और देखिए, पुराना सिलेबस फॉलो मत कीजिएगा क्योंकि लेटेस्ट जो सिलेबस है इसमें कुछ चेंजेस आई हैं, ठीक है। सब्जेक्ट्स आप देख सकते हैं यहाँ पर, मैं आपको कंप्लीट जो सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, क्या क्रेडिट्स में चेंजेस आई हैं और क्या सिलेबस में चेंजेस आई हैं। तो ये बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस है जो आपने फॉलो करना है। उसमें से डिडक्ट किया है कुछ सिलेबस और कुछ न्यू ऐड हुआ है, तो वो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। बस ये सिलेबस फॉलो कर लो, पिछला आ, आ, अगला सोचने की कुछ ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस है। सो, सबसे पहले देखिए, हमारा जो सिलेबस की बात करेंगे, सबसे पहले आपके इसमें होते हैं सेवन सब्जेक्ट्स फर्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है। थोड़ा बेसिक पहले डिस्कस करते हैं ताकि आपको ओवरव्यू क्लियर हो जाए। सेवन सब्जेक्ट्स होंगे जिसमें से पांच सब्जेक्ट हर बच्चे ने कंपलसरी पढ़ने हैं, चाहे आपके पास सब्जेक्ट टीचिंग का कोई भी है, आप इंग्लिश ली है, आपने एसएसटी ली है, मैथ, साइंस जो भी लिया है, पांच सब्जेक्ट हैं जो आपके बिल्कुल कॉमन होंगे। और वो कौन से हैं? फिलोसफिकल पर्सपेक्टिव, ठीक है, psychological perspective, teaching learning process, library resources and art in education and experiential learning. ये पांच सब्जेक्ट्स हैं जो हर बच्चा पढ़ेगा, चाहे आपने किसी भी स्ट्रीम में एडमिशन ली है B.Ed के अंदर, ठीक है जी। अब रहे बाकी के दो जो दो सब्जेक्ट्स हैं वो होंगे आपके जो टीचिंग सब्जेक्ट्स हैं। ये डिपेंड करेगा कि आपके पास दो आपने कौन से मेजर माइनर सब्जेक्ट ऑप्ट किए हैं, ये वही दो सब्जेक्ट्स हैं। सब्जेक्ट वन आपका कौन सा होगा जो आपने मेजर लिया है, सब्जेक्ट टू आपका कौन सा है जो आपने माइनर लिया है, ठीक है। तो दो टीचिंग सब्जेक्ट्स आपके ये हो गए, ऑल इन ऑल आपके सेवन ये सब्जेक्ट्स हो गए। और देखिए, क्रेडिट बेस्ड सिस्टम जो है कॉलेजेस में आजकल चल रहा है, तो टोटल क्रेडिट्स आपके इस सेमेस्टर के कितने हैं, बीस क्रेडिट हैं, ठीक है। अब थोड़ा सिलेबस को हम देख लेते हैं और क्रेडिट के अकॉर्डिंग जो आपके मार्किंग स्कीम है उसको भी हम देख लेते हैं। सो देखिए, यहाँ पे आपका जो सिलेबस है, ये जो डिटेल्ड इसकी पहले क्रेडिट्स हैं उसके मार्किंग स्कीम है, ये देख लो। Philosophical perspective in education external होते हैं आपके सेवेंटी मार्क्स, यानी कि तीन घंटे का पेपर होगा आपका, सेवेंटी मार्क्स एक्सटर्नल पेपर, ठीक है, फाइनल पेपर जिसको आप बोलते हो। और थर्टी मार्क्स की आपकी इंटरनल होगी। इंटरनल किसके बेसिस पर आपकी जो असेसमेंट्स हैं, आपकी परफॉर्मेंस है क्लास में, ठीक है, आपका आ, कोई भी आपने असाइनमेंट्स की हैं या फिर कोई आपका होमवर्क है, जो भी कुछ क्लासरूम के दौरान आपकी असेसमेंट के मार्क्स लगेंगे, वो टोटल थर्टी में से आपको फाइनल मार्क्स दे दिए जाएंगे। और Punjabi University की बात करें तो तीस में से तीस मिलने भी पॉसिबल हैं, ठीक है। GNDU में इतनी असेसमेंट नहीं जाती है, लेकिन Punjabi University में असेसमेंट काफ़ी जाती है। ट्वेंटी फाइव प्लस मार्क्स तो बहुत बच्चों के आ जाते हैं इंटरनल में। अब आपका जोर किस पे होना चाहिए, एक्सटर्नल पे। ऐसे नहीं है कि इंटरनल भी आपके सफ़र करे, काम अपना टाइम टू टाइम करो तो आपके इंटरनल भी अच्छी जाएगी और एक्सटर्नल के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, ठीक है, जो कंपलसरी पहले तीन पेपर हैं।
ये आपके हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के हैं टोटल। और जो आपका टीचिंग सब्जेक्ट का पेपर है ये टोटल फिफ्टी मार्क्स का होता है। थर्टी फाइव मार्क्स का एक्सटर्नल पेपर यानी कि जो रिटर्न पेपर होगा आपका डेढ़ घंटे का, ठीक है, डेढ़ घंटे का पेपर होगा। और इसमें आपने दो लॉन्ग क्वेश्चन करने होंगे और फाइव शॉर्ट क्वेश्चंस करने होते हैं, ठीक है। वो मैं आपको डिटेल में क्वेश्चन पेपर का पैटर्न अलग से बता दूंगी और किस तरह से Punjabi University Patiala में आपको आंसर अटेम्प्ट करना है वो बहुत मेन चीज़ है, वो अलग से मैं आपको सेशन लेकर बता दूंगी कि कैसे आंसर की बिगनिंग करनी है, एंडिंग करनी है, बीच में क्या लिखना है, ईच एंड एवरीथिंग क्लियर। तो पहले आप इसका ये ओवरव्यू देख लो। और आपके ये है पार्ट वन टीचिंग, जो सब्जेक्ट्स आपने लिए हैं इनमें से कोई भी एक जो आपका है। देन आता है यहाँ पर आपका another compulsory subject that is library sources and art in education. इसके फिर दो क्रेडिट्स हैं यानी कि thirty five external, fifteen internal and all in all fifty marks. Experiential learning भी आपका पचास नंबर का क्वेश्चन है, तो पूरा का पूरा जो सेमेस्टर है इसमें आपके फाइव हंड्रेड में से मार्क्स आएंगे। अगर हम क्रेडिट्स की बात करें तो बीस क्रेडिट में से आपको क्रेडिट्स मार्क किए जाएंगे। ये चीज़ क्लियर हुई। अब हम फाइनली इसका सिलेबस जो है देख लेते हैं। जो कंपल्सरी सब्जेक्ट्स हैं वो मैं सिलेबस आपको यहाँ पर डिस्कस करूँगी, लेकिन जो आपके टीचिंग सब्जेक्ट्स हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल पर ये कंप्लीट पीडीएफ जो है मैं शेयर कर दूंगी, वहाँ से आप जो भी आपका सब्जेक्ट है टीचिंग वाला उसका सिलेबस आप वहाँ से देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको ओपन को ज्वाइन कर लें। Now moving on to the syllabus. So सबसे पहले है philosophical perspective in education, hundred marks का पेपर है, तो ये देख लो, चाहे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर टेलीग्राम पर शेयर करूँगी, आप वहाँ से भी इसको डाउनलोड करके रख सकते हैं। फिलॉसफी है, ठीक है, इट्स नेचर स्कोप, ये कंप्लीट जो सिलेबस है ना हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना इस चीज़ की। क्लासेस आपकी जब भी स्टार्ट होंगी, और देखो b ed semester 1 में बच्चों को कन्फ्यूजन होती है और टेंशन भी होती है थोड़ी सी कि किस तरह से पढ़ना है, क्योंकि सिलेबस बहुत डिफरेंट है। जो आप ग्रेजुएशन में पढ़कर आए हो ना उससे सिलेबस काफ़ी हद तक डिफरेंट होता है। तो ये चीज़ों को समझने के लिए आपको थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है फर्स्ट सेमेस्टर में, जो आपको नहीं मिलता एडमिशन्स के कारण, और दिसंबर एंड में आपके एग्ज़ाम्स होते हैं। तो इन चीज़ों को आपकी क्लासेस स्टार्ट हो ना हो, आप यहाँ पर चैनल पर क्लासेस स्टार्ट होंगी वहाँ पर डेफिनेटली इनको समझिए पहले। तो जब आपके क्लासरूम में सेशंस होंगे तब आपको वो चीज़ रिपीट होगी, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। एंड फाइनली ये चीज़ आपकी हेल्प करेगी कब, जब आप सीटेट का पेपर भरोगे, ठीक है, पी एस टेट का पेपर भरोगे, उनमें यही सारी चीज़ें आएंगी जो आपको बीएड में पढ़ाई जाती हैं। थ्योरीज हैं या फिर साइकोलॉजी है, फिलॉसफी है, सभी एजुकेशन के रिलेटेड जो पॉलिसीज़ हैं वेरियस, ठीक है, वो सारी चीज़ों में से एमसीक्यूज़ पूरे भरकर आते हैं। तो अगर अभी आपको ये चीज़ें क्लियर हुई फिर ही आप फाइनल अपना पेपर क्रैक कर पाओगे। इसके बाद है यहाँ पर रिकमेंडेड बुक्स भी दी गई हैं, बट आई सजेस्ट कि जो आपको कॉलेज में फॉलो करवाई जाती हैं अब वो लो, अदरवाइज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की आप पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं, उसमें भी अच्छा मटेरियल जो है दिया होता है। नेक्स्ट है साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव इन एजुकेशन। बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं फिलॉसफी क्या है, साइकोलॉजी क्या है, तो एकदम से आपके कंसेप्ट्स इसके रिलेटेड मैं क्लियर करवाऊंगी। सेशंस बहुत जल्द इसके स्टार्ट होंगे। तो देखो एजुकेशनल साइकोलॉजी है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, इंडियन एडोलसेंट्स हैं, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो है साइकोलॉजी का टॉपिक है, लेकिन उतना ही ज़्यादा वास्ट है। बच्चे कंफ्यूज होते हैं इंडिविजुअल डिफरेंस क्या है, इंटेलिजेंस की थ्योरीज क्या है। Don't you worry about this, क्योंकि इतनी इंटरेस्टिंग बना देने वाली हूँ मैं ये चीज़ें आप लोगों के लिए कि पूरी टिप्स पर हो जाएंगी, कोई notes आपको फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। आपके कंसेप्ट इतने क्लियर हो जाएंगे इन चीज़ों के लिए कि पूरा का पूरा सिलेबस आपको ऐसा लगेगा कि हमें रिवाइज करने की भी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखिए इसमें है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का सिलेबस। अगेन हंड्रेड मार्क्स का आपका ये पेपर है। और देखिए टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में ना आपको लग रहा होगा कि सब जो मटेरियल है ये थोड़ा है या फिर सिलेबस इतना नहीं है, लेकिन बच्चों के मार्क्स कम इसी सब्जेक्ट में आते हैं। मैं बार बार पहले भी आपने देखा होगा कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस पर मैं जोर डालती हूँ, क्योंकि यहाँ पर बच्चों की सप्लीज आती हैं या फिर उनका पेपर क्लियर नहीं होता या मार्क्स कम आते हैं, तो इस सब्जेक्ट को टेक इट फॉर ग्रांटेड मत लेना, बहुत ईजी है। इसीलिए हमें समझ में नहीं आता कि किस टॉपिक में कंटेंट क्या लिखना है, वो चीज़ क्लियर होनी ज़रूरी है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं अपना कंपलसरी जो सब्जेक्ट है, that is library sources and art in education. पचास नंबर का पेपर होगा, जिसमें से थर्टी फाइव का एक्सटर्नल पेपर है। अब देखो पहले ये सब्जेक्ट ना अलग अलग थे, library cataloguing and art in education, लेकिन इनको कंबाइन करके एक सब्जेक्ट बना दिया और एक पार्ट तो इसका कर दिया लाइब्रेरी का और सेकंड पार्ट कर दिया आर्ट एंड एस्थेटिक्स जो भी है ये आर्ट एजुकेशन का, ठीक है। तो ये बिल्कुल छोटा सा सिलेबस है, कोई खास इसमें बात नहीं है, बहुत ईजिली कवर हो जाता है क्योंकि फिफ्टी मार्क्स का है, थर्टी फाइव मार्क्स का पेपर होगा, तो कंटेंट इसमें कम है। नेक्स्ट है एक्सपीरियंशियल लर्निंग, ये इसका जो है सिलेबस है। और देखिए बुक्स आप जो कॉलेज में होंगी वो फॉलो कर सकते हैं, बाकी एक्स्ट्रा बुक्स में से पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि एक्स्ट्रा पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। अदरवाइज चैनल पर जो भी मैं चीज़ें आपको पढ़ाऊंगी उसके notes आपको टेलीग्राम पर मैं शेयर करती रहूँगी साथ साथ में, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, it's totally free of cost. और जो notes प्रोवाइड करूँगी उसके भी कोई चार्जेस नहीं है, बस आप अपने कंसेप्ट क्लियर करो और पेपर अच्छे से करो और फाइनली अपने जो आपने टेस्ट फिल करोगे उसमें से अच्छे से मार्क्स लेकर आकर अपना फ्यूचर बनाओ।
ठीक है जी, यही मेरा मेन मोटिव है, to spread out the knowledge और बच्चों के कंसेप्ट्स क्लियर करना, क्योंकि काफ़ी मैंने देखे हैं ट्यूटर्स वो फोकस करते हैं कि ये इसमें इतने मार्क्स आने चाहिए, इतने मार्क्स आने चाहिए, ठीक है, बिल्कुल जो मेन टॉपिक है वहाँ से स्टार्ट करते हैं, लेकिन जब तक बच्चों के कंसेप्ट क्लियर नहीं होते, ठीक है, तो तब तक आप लोग किसी भी सब्जेक्ट में कंप्लीट अपना होल्ड नहीं पा पाओगे। ठीक है, कोई भी बुक है पहले तो आपको उसका नेम, जो बुक का है ना, उसका मीनिंग पता होना चाहिए क्या है, फिर आप उसमें सब्जेक्ट का कंटेंट धीरे धीरे स्टडी करते हैं। सो फ्रेंड्स, इसके रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे COMMENT कर सकते हैं, और ये वीडियो हेल्पफुल रही हो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। And see you soon with the classes for the first semester. Till then keep Watching friends.